नमस्कार, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में हम Iodium homeopathic दवा के फायदे और उपयोग के बारे में जानेंगे। वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह से समझ पाएं। तो आइए समझते हैं। सबसे पहला लक्षण, रोगी हर समय खाता रहता है परंतु दुबला होता जाता है, अर्थात सूखा रोग। इस औषधि का मुख्य लक्षण राक्षसी भूख है। रोगी हर समय भूख महसूस करता है। साधारण तौर पर जितना और जितने समय हम लोग खाते हैं उससे उसकी संतुष्टि नहीं होती। बीच-बीच में भी वह खाता रहता है। विचित्र बात यह है कि इतना और इतनी बार खाने पर भी वह दुबला होता जाता है। मुंह पर झुर्रियां पड़ जाती हैं। पुष्टिकारक भोजन खाने पर भी बच्चा सूखता जाता है। दिन रात खाने के लिए मांगता है। पेट भर खाने के बाद नैट्रम म्यूर की तरह उसे थकावट नहीं, आराम अनुभव होता है। मैं यहां बता दूं कि नैट्रम म्यूर के रोगी को जब बहुत पेट भर वो खाना खा लेता है तो वो थक जाता है, थकावट महसूस करता है, परंतु Iodium का रोगी को पेट भर खाना खाने के बाद आराम अनुभव होता है। इसलिए विशेष रूप से वह सूखे रोग की दवा है। Iodium सूखे रोग में बहुत अच्छा काम करती है। Iodium, नैट्रम म्यूर और एब्रोटेनम, इन तीनों में शरीर की पोषण क्रिया इतनी बिगड़ जाती है कि भोजन मिलने पर भी शरीर पर मांस नहीं चढ़ता और रोगी दुर्बल होता जाता है। तो जब भी सूखा रोग का जिक्र हो, जहन में तीन होम्योपैथिक दवा जरूर आनी चाहिए, Iodium, नैट्रम म्यूर और एब्रोटेनम, क्योंकि सूखा रोग इन तीनों औषधियों में पाया जाता है और यह तीनों औषधियां सूखे रोग में बहुत अच्छा काम करती हैं। आगे का लक्षण है कि भूख से तकलीफें बढ़ती और खाने से घटती है। रोगी की चिंता, परेशानी, भय या जो कोई भी तकलीफ हो, भूख के समय बढ़ जाती है। जब पेट खाली हो तब दर्द होने लगता है। उस दर्द को मिटाने के लिए वह खाने को विवश हो जाता है। खाते समय वह अपनी सब तकलीफों को भूल जाता है। तकलीफों को इस प्रकार भूल जाने का मुख्य कारण यह है कि उस समय वह किसी काम में लगा होता है। जब उसका मन किसी तरफ लग जाए या लगा दिया जाए तब वह अपने कष्ट को भूल जाता है। Iodium का एक खास लक्षण है कि विश्राम से तकलीफें बढ़ती और हरकत या काम में लगे रहने से घटती है। रोगी को नई या पुरानी जो भी कुछ तकलीफ हो उसमें उसे शरीर तथा मन में एक खास तरह की घबराहट, परेशानी बनी रहती है। छोटी सी भी घबराहट में एक खास तरह की लहर सी शरीर में दौड़ जाती है जो बड़ी तकलीफदेह होती है। यह तभी होती है जब वह किसी काम में लगा नहीं होता।
जब काम कर रहा होता है, हरकत कर रहा होता है, तब यह तकलीफ नहीं महसूस होती, शायद भूला रहता है। जहां उसने आराम से बैठने की कोशिश की उसी समय यह परेशानी आ सवार होती है। जितना ही वह आराम से बिना कुछ किए बैठने की कोशिश करता है, उतनी ही परेशानी, घबराहट उसकी बढ़ती है और यह लक्षण Iodium के रोगी में पाया जाता है। ऐसे लक्षण में आप निसंकोच Iodium का सेवन करवा सकते हैं। ध्यान रहे, Iodium तथा कैली आयोडाइड दोनों आराम से नहीं बैठ सकते, दोनों को हरकत करनी पड़ती है। परंतु इनमें भेद यह है कि काली आयोडाइड का रोगी पैदल दूर दूर तक लंबा सफर करता है और थकता नहीं है। चलने से उसकी घबराहट ही दूर होती है, थकावट नहीं आती। Iodium में रोगी चलता तो है क्योंकि हरकत किए बगैर उसकी घबराहट दूर नहीं होती, परंतु चलते चलते वह थक जाता है और जरा से परिश्रम से पसीना पसीना हो जाता है। Iodium उष्णता प्रधान है, ठंड चाहता है। तो Iodium औषधि का रोगी तथा आर्सेनिक का रोगी ये दोनों में आराम से नहीं बैठ सकते, दोनों शारीरिक तथा मानसिक परिश्रम किए बगैर नहीं रह सकते। अगर इन दोनों को कहा जाए कि अत्यधिक चिंता, अत्यधिक मानसिक कार्य, अत्यधिक साहित्यिक कार्य से दिमाग के फेल हो जाने का डर है, तो कहते हैं डॉक्टर हम अगर काम ना करें तो मर जाएंगे या पागल हो जाएंगे। काम करने से ही उन्हें राहत मिलती है। परंतु इन दोनों औषधियों में भेद है। Iodium उष्णता प्रधान है, आर्सेनिक शीत प्रधान है। पहले को ठंड चाहिए, दूसरे को गर्मी। अगर रोगी उष्णता प्रधान है तो हम कभी आर्सेनिक की तरफ ध्यान नहीं देंगे। अगर वह शीत प्रधान है तो कभी Iodium को विचार में नहीं लाएंगे, क्योंकि औषधि का निर्वाचन करते हुए व्यापक लक्षण तथा प्रकृति को ध्यान में रखना आवश्यक है। तो आशा है कि आपको Iodium और आर्सेनिक के बीच में भेद भी समझ में आ गया होगा। हरकत से आराम इसका व्यापक लक्षण है, परंतु सिर को विश्राम आराम इसका एकांगिक लक्षण है। अभी हमने कहा कि Iodium के रोगी की तकलीफ हरकत से कम हो जाती है, परंतु सिर दर्द उसका हरकत से बढ़ जाता है। रोगी चलता फिरता है, हरकत करता है क्योंकि उससे उसकी घबराहट दूर होती है, परंतु हरकत से उसका सिर दर्द बढ़ जाता है, सिर की तपकन बढ़ जाती है। तो एक सिर दर्द में सिर्फ अपवाद है, सिर दर्द में उसे हरकत से दर्द बढ़ता है, रोग बढ़ता है। एक लक्षण है कि शरीर सूखता जाता है, परंतु गिल्टियां बढ़ती जाती हैं और गिल्टियों में भी स्तन सूखते जाते हैं।
शरीर की ग्रंथियों का बढ़ जाना इस औषधि का चरित्रगत लक्षण है। जिगर, तिल्ली, डिंब ग्रंथियां, अंडकोश, गले की ग्रंथियां, सब जगह की ग्रंथियां बढ़ती जाती हैं। ये सब गिल्टियां गठीली और सख्त होती हैं। प्रायः देखा जाता है कि मलेरिया के रोगी कुनीन खाकर सूख जाते हैं, चेहरे पर झुर्रियां पड़ जाती हैं, परंतु उनकी तिल्ली या जिगर बढ़ जाते हैं। इस अवस्था में भी Iodium औषधि से लाभप्रद होता है, लाभ मिलता है। बढ़े हुए टॉन्सिल, गिल्टियों की गठीली और सख्त होने के प्रकरण में इस औषधि के गिल्टियों के प्रभाव पर भी विचार कर लेना आवश्यक है, क्योंकि यह मुख्य तौर पर ग्रंथियों की दवा है, इसलिए इसका टॉन्सिलों पर भी प्रभाव है। रोगी भूख भूख चिल्लाता है, भूख से परेशान रहता है, दुर्बल होता है, मुख पर अर्थात मुंह पर झुर्रियां पड़ी होती हैं। ऐसे रोगी के टॉन्सिल इससे ठीक हो जाते हैं। एक लक्षण है कि बढ़े हुए गिल्लर अर्थात गोइटर के साथ यदि रोगी को भूख ज्यादा लगती हो तो इससे अवश्य लाभ होता है। काली आंखों, काले बालों वाले के लिए Iodium और नीली आंखों, भूरे बाल वालों के लिए ब्रोमियम उपयुक्त होती है। ध्यान रखिएगा कि Iodium के लिए काली आंखों और काले बाल के रोगी के लिए Iodium दिया जाता है, जबकि नीले और भूरे बाल वालों के लिए ब्रोमियम लाभ पहुंचाता है। डॉक्टर नैश लिखते हैं कि उन्होंने लक्षण मिलने पर गिल्लर अर्थात गोइटर के कई रोगियों को Iodium सीएम प्रति चार रात एक मात्रा देकर पूरी तरह से ठीक किए हैं। उन्होंने यह औषधि पूर्णिमा के बाद अमावस्या शुरू होने पर दी। कहा जाता है कि अमावस्या में Iodium औषधि अच्छा काम करती है। एक लक्षण है कि त्वचा छील देने वाला स्राव, नाक से, आंख से तथा पुराने प्रदर का छील देने वाला स्राव। इस औषधि का स्राव बहुत तेज होता है, जहां लगता है वहीं त्वचा को छील देता है। नाक का स्राव नाक तथा होंठों पर जहां वह लगता है उसे छील देता है। आंख का स्राव आंख के किनारों को छील देता है। प्रदर का स्राव इतना लगता है कि जांघों पर जहां जहां लगता है उसे छील देता है, यहां तक कि नैपकिन में भी छेद कर देता है। इसके साथ अन्य लक्षणों का भी मिलान कर लेना चाहिए कि रोगी उष्णता प्रधान हो, खाने से आराम मिलता हो, हरकत से लक्षणों में कमी होती हो। फिर आपको ऐसे लक्षण पे जो मैंने बताया है, त्वचा को छील देने वाले स्राव में आपको Iodium जरूर लाभ करेगा। एक मैं इंपॉर्टेंट बात बताता हूं कि जुकाम में Iodium प्रतिरोधक है। प्रोफेसर डॉक्टर ऑगस्ट बियर लिखते हैं कि उन्होंने कई सालों से खांसी सताया करता था। गर्म कमरे में सर्जरी काम करते करते जब वे बाहर जाते थे, ठंडे में जाते थे, तब उन्हें अचानक जुकाम का आक्रमण हो जाता था, सर्द गर्म हो जाया करता था।
जब किसी उपाय से उन्हें लाभ ना हुआ तो उन्होंने अपने आप होम्योपैथी का प्रयोग करके देखना चाहा। उनका एलोपैथी का अनुभव था कि जब आयोडीन की अधिक मात्रा रोगी को दी जाती थी तो उसे श्लैष्मिक झिल्ली का शोथ, प्रदाह और जुकाम हो जाया करता था। इस आधार पर उन्होंने Iodium मूल अर्क का एक बूंद लेकर देखा। एक बूंद लेने से या तो जुकाम होता नहीं था या होता होता रुक जाता था। अपने ऊपर इस अनुभव से उन्होंने होम्योपैथी पर काफी ज्यादा विश्वास पाया और वे जुकाम के मौसम में प्रतिरोधक के तौर पर Iodium लेने लगे, जिससे उन्हें काफी ज्यादा सफलता मिली और जुकाम के लिए Iodium को प्रतिरोधक दवा के रूप में जाना समझा। और आज भी ऐसा देखा जाता है कि जुकाम में Iodium प्रतिरोधक के काम बहुत अच्छा से निभाता है। भूख ना लगना, Anorexia, इस औषधि का लक्षण है राक्षसी भूख लगना और शरीर का क्षीण होते जाना। परंतु डॉक्टर क्लार्क ने भूख न लगने पर भी इसका सफल प्रयोग किया। एक युवती को जिसे मानसिक आघात पहुंचा था, भूख लगनी बंद हो गई थी। वह उपवास द्वारा आत्मघात करने की सोचा करती थी। डॉक्टर क्लार्क ने उसे Iodium 3x की 5 बूंद खाने से आधा घंटा पहले देना शुरू किया। इससे उसकी भूख इतनी खुल गई कि उसका आत्मघात का विचार जाता रहा। एक लक्षण है कि आत्महत्या या किसी को मार डालने का विचार। हम पहले ही कह आए हैं कि रोगी निश्चल नहीं बैठ सकता, हर समय हरकत किया करता है, चलता फिरता रहता है, इसी से उसे शांति मिलती है। अगर वह इस प्रकार चलता फिरता ना रहे तो शरीर में घबराहट पैदा हो जाती है, शरीर सा में एक लहर सी कंपन उठती है। जितना अधिक स्थिर रहने की कोशिश करता है उतनी ही उसे घबराहट बढ़ती जाती है। कभी-कभी जब वह स्थिर रहने का प्रयत्न करता है तब इतना उद्विग्न हो उठता है कि वस्तुएं फाड़ने लगता है, आत्मघात करना चाहता है या किसी दूसरे को मार डालने की सोचता है। स्थिर नहीं बैठ सकता, इसलिए लगातार चलता फिरता है और स्थिर रहने पर ही वह इस प्रकार का हिंसात्मक उद्योगों का आक्रमण उसके अंदर होता है, क्योंकि वह स्थिर बैठ जाता है। वह कुछ ना कुछ करना चाहता है, जल्दी में कुछ ना कुछ कर डालने की भावना उस पर हावी हो जाती है। हीपर में नाई ग्राहक की हजामत करता हुआ उस तरह से उसका गला काट डालना चाहता है। नक्स वोमिका में मां अपने बच्चे को आग में फेंक देना चाहती है, जिस पति से प्रेम करती है उसी को मार डालना चाहती है। नाट्रम सल्फ में रोगी कहता है कि डॉक्टर, तुम नहीं जानते कि मुझे अपने को खत्म ना कर देने के लिए अपने पर कितना नियंत्रण करना पड़ता है। Iodium में मरने मारने की इच्छा किसी कारण विशेष से नहीं होती, क्रोध से या बदला लेने के विचार से इस भावना का उदय नहीं होता। इस प्रकार का आवेग जो है बिना कारण मन में आ जाता है।
क्योंकि मैंने बताया कि वह निश्चल नहीं बैठ सकता, कुछ ना कुछ करना चाहता है और जब उसे बैठा दिया जाता है तब ऐसा उसमें भावना पैदा हो जाता है। एक अन्य लक्षण है कि भोजन का गैस बनकर दिन रात डकार आना। रोगी जो कुछ खाता है उसकी गैस बन जाती है, पेट में वायु इकट्ठी हो जाती है और रोगी सुबह से शाम तक ऊंचे ऊंचे डकारा मारा करता है। इसमें भी Iodium लाभ करता है। Iodium औषधि का सजीव तथा मूर्त चित्रण समझाता हूं। दुर्बल, पीला, झुर्रियों वाला चेहरा, गिल्टियां फूली हुई जो सख्त और कठोर होती हैं, भूख भूख चिल्लाता है, हर समय खाता रहता है, राक्षसी भूख में खाने के बावजूद कमजोर होता जाता है, खाने के बाद उसे आराम मालूम होता है, चैन से नहीं बैठ सकता, हर समय चलता फिरता है, गर्मी से परेशान और ठंड से आराम। यह है सजीव मूर्त रूप Iodium का। शक्ति तथा प्रकृति की बात करें तो 3, 6, 30, 200 में बिल्कुल इस दवा का इस्तेमाल होता है। जुकाम में प्रतिरोधक के तौर पर इसके टिंचर की एक बूंद लेने से जुकाम नहीं होता। ठंड से बार-बार जुकाम होने पर भी इस दवा की मूल अर्क की एक बूंद लेने से वह उसमें बहुत आराम पहुंचाता है और बार-बार जो जुकाम लगती है उससे छुटकारा दिलाता है। तो आशा करता हूं कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो में मैंने Iodium की संपूर्ण जानकारी दी है कि कैसे और किस लक्षण में इसका उपयोग होता है। अगर कोई भी लक्षण मिले तो आप 200 पोटेंसी में हफ्ते में 2 बार या हफ्ते में आप एक बार भी इसका अगर इस्तेमाल करेंगे, 2 बूंद जी पे टपकाएंगे तो बहुत ज़्यादा इस समस्त लक्षण में आपको बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरे लोग भी इससे लाभ प्राप्त कर सकें।